हेलो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि अगर हमें अपनी यूट्यूब चैनल के सबस्क्राइबर्स को बढ़ाना है तो हम किस तरीके से बढ़ा सकते हैं तो चलो बिना time waste के हम इस method को apply करेंगे आप भी उसी तरीके से हर कोई setup करना जिस तरीके से मैं करूंगा और उमीद है कि आपको best result मिलेगा आप ये ट्रुक अपने फोन पर apply कर सकते हो अगर आपके पास system है उस तरी आप ये ट्रुक apply कर सकते हो इसके लिए पहले हम direct जाएंगे अपने browser पे वहां पे हम लिखेंगे great online tools जो हैं हम ये लिखेंगे यहां पे हमारे पास बहुत सारी website open हो जाएंगे लेकिन जो पहली वाली website है हम इसी को open करेंगे यहां पे आप देख सकते हो कि यहां पे हमारे पास बहुत सारे options आ रहे हैं तो लेकिन इस वक्त हमें अपने YouTube के subscribers को बढ़ाना है तो इसलिए हम ये वाला जो free YouTube subscribers से इसी tool को open करेंगे इसके बाद हम देखेंगे कि यहां पे यह हमें नीचे एक option दिखाई दे रहा है असल में इस तरीके का होता है कि जो हम पहली बार आओगे तो यह इस तरीके का होगा यहां पे हमें उस अपनी चेनल का link add करना है तो हम क्या काम करेंगे हम अपने यूट्यूब पे जाएंगे और यहां पे अपनी चेनल का जो भी हमारी चैनल की लिंक होगी हम उसको कापी करें यहां पे देखो यह हमारी चैनल की लिंक है हम इसको कापी करके यहां पे पेस्ट करेंगे लेकिन उससे पहले आप देखो कि यहां पे अभी तक मेरे खाली चार सबस्क्राइबर्स है यह मैंने डिमी चनल बनाई है इसमें अभी तक खाली चार सबस्क्राइबर्स है इसको हमने यहाँ पे पेस्ट किये इस चनल की लिंक को और यहाँ पे सरच पे किलिक किया है तो आप देखो क्योंकि हमें बढ़ाने हैं सबस्क्राइबर्स तो subscribers बढ़ाने के लिए हमें पहले कुछ बातों का ख्यार रखना है पहली बात हमें कितने subscribers बढ़ाने हैं अगर हमारे पास suppose हमें 10 subscribers बढ़ाने हैं उसके लिए यहां पर आप जो यह option देख रहे हैं your creditors यह भी सोने चाहे याने कहने का मतलब है कि जितने भी subscribers हमें बढ़ाने हैं उससे दुहरा हमें यहां पर creditors होने चाहें suppose कि अगर हमें एक subscriber को बढ़ाना है तो हमारे पास यहां पर दो creditors होने चाहें अब suppose मुझे 5 subscribers को बढ़ाना है तो इसके लिए मुझे credits यहां पे दस होने चाहिए लेकिन वो credits मैं लाओंगा कहां से उसके लिए यहां पे आप देख सकती है यहां पे earn credits का option आ रहा है आप इसके click करके credits कमा सकती हो यहां पे आप देख सकती हो कि एक like अगर करोगे तो एक credit earn करोगे अगर हम और एक option भी आता है इसमें यह देखो एक सब्सक्राइब चलो पहले like पे यूज़ कर देखो अगर हम कोई भी एक like यहां पे apply करेंगे तो हम एक credit तो कमा सकती है देखो हमें इसको like करना है जो ही हम इसको like करेंगे sorry यहां पे देखो मैंने यहां पे like इसका किया तो देखो आप यहां पे मुझे एक credit अभी count हो जाएगा अभी यह refresh ही हो रहा है थोड़ा इंतिजार कीजिए देखो one credit added successfully और यहां पे भी देख सो जो एक credit आ गया अब अगर हमें फिर से suppose कभी हम चाहते हैं कि हमें जलद जलद credit हाच लो देखो यहां पे अगर हम किसी चैनल को इस चैनल को subscribe करेंगे हम दो credit करेंगे यहां पे देखो जो ही हम इस पे click करेंगे और यहां पे इसको subscribe करेंगे आप देख सकते हो कि अभी तक एक ही credit है मेरे पास अभी यह count हो रहा है देखो हो गए तीन अगर हमें और दो करने हैं देखो अभी तक तीन थे तो अभी पास credit हमें औरन हो जाएंगे देखो हो गए पास suppose यहां पे मैं फिर से इसको subscribe करता हूं तो देखो असल में हो क्या रहा है यहां पे असल में आप कहोगे कि हमारे जो subscribers अभी एड़ हो जाएंगे वो fake है असल में वो fake नहीं है क्योंकि अभी जो यहां पे हम यह subscribe कर रहे हैं यह actually कोई channel है और यहां पे हम back end में actually subscribers है इस किसलिए क्योंकि हम credits earn करने के लिए पहले उनकी channel को subscribe है जिन्होंने already credits यहां पे अरनी किए फिर वो अपने credits भेजते हैं वो किनको भेजते हैं जो भी यहां पे उनकी channel को subscribe करते हैं जितने भी लोग की चैनल को हम subscribe करेंगे उतने credits मिलेंगे अगर like भी करेंगे उतने credits हमें मिलेंगे याने कि यह बैक अंड में actually यहाँ पर user subscribe करता है actually बैकेंड में user इसको like करता है इसलिए कोई fake subscriber यहाँ पर likes नहीं मिलती है अब suppose हमारे पर 7 credit है इसका मतलब है कि अब हम कितने कम असकम 3 हम इससे अपने subscribers बढ़ा सकते हैं अब 4 तो बढ़ा सकते हैं लेकिन उसके लिए 8 credit होने चाहिए इसलिए हम 7 तो नहीं बढ़ा सकते हैं क्योंकि subscribers आधे आधे तो नहीं बढ़ा सकते हैं इसलिए हम minimum हम यहां पे अभी 3 subscribers बढ़ा सकते हैं इसके लिए अगर हमें subscribe बढ़ाना है अब तो अब यहां पे boost channel पे click करना है यार अब तो हमारी channel को boost करो अब यहां पे दिखाई दे रहा है कि आपको बढ़ाना क्या है तो हम यहां पे जाएंगे हमें YouTube subscribers को बढ़ाना है तो यहां पे रखना है YouTube subscribers अब कितने बढ़ाने अब यहां पे अगर हम suppose चार रखेंगे देखो यह क्या दिखाएगा इन सबसेंटर क्रेडिर्स क्योंकि हमारे पास साथ ही है हमें चाहिए कितने आठ लेकिन अब हम अगर रखेंगे तीन ही हमें उसके लिए छे क्रेडिर्स की जुरूरत है और हमारे पास साथ है हमें एक बचेगा भी इसलिए हम क्या काम करेंगे हम यहां पे इस तरीके का देखो यूर प्रमोशन हैज बिन सकस्पली एड़ याने कि आपकी प्रमोशन के लिए हमने आपको अपने लिष्ट में एड़ किया है अब आप अपनी promotion को कहाँ पे देख सकती हो view promotion page जो यहाँ पे view promotion है अब आप यहाँ पे click करो अब देखो यहाँ पे देखो यहाँ पे आपकी ID आ गई है यहाँ पे इसका मतलब है कि रुकाई अगर आपको कितने subscribers बाया है हमने apply किया है तीन subscribers के लिए अभी हमें कोई नहीं आया अब हम इसको refresh थोड़ा करेंगे देखते हैं कोई आया है कि नहीं यह देखो एक subscriber हमें बढ़ा अभी तक कितना थे हमारे पास चार अगर हम इसको refresh करेंगे तो आब आप देखोगी कितने हैं हमारे पास subscribers यह देखो भाई छे क्योंकि छे इसलिए है यहां पर और एक आया होगा यह देखो दो आ गए है अभी स्टैटस रानिंग में है याने की अभी हमारे जो सबस्क्राइबर्स बढ़ रहे हैं क्योंकि हमें तीन चाहिए अभी तो डिलवोर्ड दो ही हो गए तो इस तरीके का है अभी हम पास करते हैं वीडियो को जब तक कि यह कंप्लीट हो जाएगा यह देख सकते हो आप कि यहां पर मुझे चाहिए थी तीन सबस्क्राइबर्स और यहां पर डिलवर्ड भी हो गए तीन और यहां पर कंप्लीट भी हो गया है स्टैटस यानि कि मुझे जितने सबस्क सबस्क्राइबर्स को बढ़ा सकते हैं तो आप देख सकते हो बाई यहां पर साथ आ गए इससे पहले मुझे खाली चाहर थी तो यह था कि हम किस तरीक से अपने सबस्क्राइबर्स को बढ़ा सकते हैं थैंक यू